Hello students, welcome to my channel. और स्टूडेंट्स, जैसा कि जिसका बहुत समय से आप सभी को इंतजार था, बहुत अड़चनों के बाद में अब आपका एग्जाम अंततः कल मतलब 20 तारीख और 21 तारीख को होने वाला है। चाहे वह स्टेनो हो या टाइपिस्ट हो, उन सभी के एग्जाम्स दो दिन में कंडक्ट करे गए हैं और वो सभी जबलपुर में ग्लोबल कॉलेज में कंडक्ट करे गए हैं। हमारी गुड विशेज है आप सभी के लिए, क्योंकि आप लोगों ने एक लंबे समय तक हमारे साथ रहे हैं और बहुत से बच्चों ने हमारे कोर्स भी परचेस करे थे, जो डिक्टेशंस की प्रिपरेशन आप सभी ने करी थी और बहुत अच्छे से आप लोगों ने प्रिपरेशन करी है। कहाँ आप जीरो से जब आपने स्टार्ट करा था, मतलब 20-25 आपकी टाइपिंग आती थी, आज आप लोग 50-55 पर पहुंच गए हैं या 60 तक भी पहुंच गए हैं। और स्टेनो वालों ने भी बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करी है, आपसे हमेशा बात होती रही है बच्चों से, तो आप लोगों की प्रैक्टिस बहुत अच्छी है। आप लोगों को, क्योंकि अभी गुड विशेस बनाने के लिए ही लास्ट ये वीडियो है, क्योंकि कल आप लोग सभी आज या तो निकल जाएंगे और मैं इसमें सजेशन भी दूंगा आप लोगों को कि कैसे क्या आपको वहां पर अब लास्ट आपकी स्ट्रेटेजी रहेगी। देखिए स्टूडेंट्स, प्रिपरेशन आपकी बहुत अच्छी है क्योंकि आपको टाइम पर्याप्त मिला था। मन में डाउट आपका जब तक एग्जाम नहीं हो जाएगा तब तक भी आपको रहेगा कि आपकी प्रिपरेशन अच्छी नहीं है, लेकिन प्रिपरेशन आपकी बेस्ट है। आप लोगों ने बहुत अच्छे से टाइपिंग प्रैक्टिस करी है, चाहे आप सेंटर पे गए हो चाहे आपने घर पे करी हो। अब सिर्फ आपको एक सिर्फ मेंटलिटी अपनी ऐसी रखना है, आपका माइंड सेटअप ऐसा रखना है कि आपका बेस्ट पेपर जाएगा। कहीं पर भी आपको ये रंच मात्र भी नहीं सोचना है कि हमारा पेपर खराब तो नहीं हो जाएगा, खराब होगा भी नहीं। क्यों? क्योंकि आप लोगों ने 100% आपने अपना अपनी प्रैक्टिस के लिए दिया है। हर एक स्टूडेंट ने 5-5 6-6 घंटे प्रैक्टिस करी है, चाहे वह मध्य प्रदेश के कहीं सर भी हो। तो देखिए स्टूडेंट्स, जब आपकी प्रैक्टिस अच्छी है, आपकी लिखावट अच्छी है, तो आपका 100% अच्छा पेपर जाएगा। बस कुछ सजेशंस है जो लास्ट में आप सुन लीजिए। देखिए स्टूडेंट्स, आप जब सेंटर पे जाएं, पेपर में आपको किसी से कोई मतलब नहीं रखना है, क्योंकि ये प्योर आपका कॉन्सेंट्रेट रखने वाला पेपर है। अगर आपका कॉन्सेंट्रेट डिक्टेशन क्या बोली जा रही है उससे 1% या 1 सेकंड या 2 सेकंड के लिए भी हटा और आपकी लाइन छूट जाएगी। तो आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ 5 मिनट जो आपका वो 10 मिनट का आपका टाइपिंग का मैटर बोला जाए, आपको कॉन्सेंट्रेट करके लिखना है और जो आपको ऑन स्क्रीन मैटर है उसको भी आपको लिखना है। ना इस तरफ वाले कौन बैठा है उससे मतलब रखना है, ना इस तरफ बैठे वाले से। व्यवहार आपके बाद में बन जाएंगे, लेकिन जब पेपर दो सिर्फ अपना और अपने आप पे कॉन्सेंट्रेट, ना किसी से बात, ना किसी से कोई बहस, ठीक है ना। सिर्फ आपको अपनी तैयारी पर ध्यान देना है, क्योंकि सिलेक्शन आप स्वयं अपना लेंगे, है ना। को-, कोई जरूरी नहीं है कि जो शब्द आपको गलत लग रहा हो वो बगल वाले ने सही लिखा हो, है ना। तो बिल्कुल भी नहीं, कॉन्सेंट्रेट बनाइए, आप सिर्फ और सिर्फ अपने पेपर की तैयारी करिए, ठीक है ना। और देखिए, हमेशा आप लोग अभी भी, क्योंकि बच्चे करते रहते हैं सर अब ये कीबोर्ड, अब कीबोर्ड, देखिए लास्ट तक आप ये डिस्कस करते रहोगे तो ये डिस्कस कभी खत्म नहीं होने वाला है, ठीक है ना। तो आप अब फालतू का डिस्कस एक दूसरे से मत करिए, जो है बेस्ट है, ठीक है ना। तो अभाव में भी प्रभाव बनाने की कोशिश करें। हमने आपको सब कुछ बताया है कि अगर कीबोर्ड खराब भी मिलता है तब भी आप अच्छा कर सकते हो, और अच्छा मिलता है तो और अच्छा कर सकते हो। तो ये नहीं कहना है सर कि भाई चेक कर लो, आपको अगर अच्छा नहीं है तो उसको चेंज करवा लो। इनविजिलेटर लगे रहते हैं, बहुत हेल्पफुल होते हैं सभी एग्जाम से। अभी आप कोई भी देख लो, चाहे वो स्टेनो के कभी होते हो, एसएससी के थ्रू होते हो, व्यापम के थ्रू, सब में आपको हेल्पफुल इनविजिलेटर मिलते हैं। आप उनसे कहेंगे तो वो आपके सारे इंस्ट्रक्शंस मानेंगे। जैसा अदर एग्जाम्स में होता था वैसा इसमें भी होगा। बस आपको फालतू के डिस्कस नहीं करना है। जब आपका एग्जाम स्टार्ट हो, पांच मिनट पहले कॉन्सेंट्रेट करें, शांत बैठें, अगल बगल वालों से फालतू की बात ना करें। वहां पर जो इनविजिलेटर टीचर्स हैं वो क्या आपको इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं उनको सुने, और अपने इष्ट देव को सबसे पहले याद कर लें, क्योंकि सबसे अच्छी बात होती है किसी भी एग्जाम को देने से पहले अपने इष्ट देव जो भी आपके भगवान हैं, आप जिसको मानते हैं, जिसमें आपकी श्रद्धा है, उनको एक बार याद जरूर कर लें, ताकि आप पर उनकी भी कृपा रहे। क्योंकि कभी-कभी आपकी मेहनत के साथ लक ना हो तो बहुत नुकसान होता है, इसलिए कोशिश करें कि मेहनत के साथ में आप अपने लक को भी साथ में लेके चलें, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बात और मैं यहां पर आप लोगों को बताना चाहूंगा, डिलीट करने की एक प्रोसीजर में यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपका कभी कोई मैटर में मिस्टेक आती है, ये क्योंकि मैंने अभी तक बच्चों को बता नहीं पाया था और ये बताना इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि हमारे बहुत से स्टूडेंट्स ने बताया था और 2017 में भी कुछ बच्चे इस कारण से बाहर हो गए थे। मैं यहां पर दिखा दूं, जैसे ये लिखा आपका, ठीक है ना। अब इसमें क्या हुआ, गलती से आज का लिख गया। अब हमने यहाँ पर डिलीट करा तो कभी-कभी सिस्टम्स में क्या होता है, आप बैक स्पेस दबाएंगे तो ये वर्ड डिलीट नहीं होते हैं, कैसे ही आप क्लिक करेंगे। तो फिर क्या करना है, घबराना नहीं है, ना इन्विजिलेटर से पूछना है आपको कुछ नहीं, आप स्पेस की को क्लिक करें और फिर वापस जाके और अगर इसको डिलीट करेंगे तो ये आसानी से आपका डिलीट हो जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। बाय चांस अगर हो, किन्हीं सिस्टम्स में होती है, सीपीसीटी में भी ये प्रॉब्लम आती है और स्टेनो के जो पेपर हुए उनमें भी ये प्रॉब्लम आती है, तो हो सकता है इस पेपर में भी आए। और 2017 के पेपर में भी बहुत से बच्चों को ये प्रॉब्लम रही थी डिलीट करने की। तो कभी भी जैसे आपका ये वर्ड है, अगर अब ये आप बैक स्पेस की दबाएं तब भी ये डिलीट ना हो, यहाँ पर रुक जाए, तो आपको कुछ नहीं करना है, स्पेस की को एक बार क्लिक कर दें और वापस से जाके फिर डिलीट करेंगे तो ये बिल्कुल से आपका डेफिनेटली डिलीट होगा। तो इस चीज को मान के चलें, ये बहुत रामबाण कह सकते हैं हम इसको, ये टिप्स है इस चीज को लेके, क्योंकि ऐसे में बहुत से बच्चे बाहर भी हो गए थे। अब क्योंकि ये सीपीसीटी में भी प्रॉब्लम आती थी, इसलिए इसको बताना इंपॉर्टेंट है सभी के लिए, क्योंकि हो सकता है भाई सॉफ्टवेयर लगभग लगभग एक से ही होते हैं, तो वहां पर अगर आपको प्रॉब्लम आई तो कम से कम आप सॉर्ट आउट तो कर पाएंगे। एक बात और, कीबोर्ड जब आपको टाइम मिलेगा कीबोर्ड चेक करने के लिए तो अच्छे से कीबोर्ड चेक कर लें, कहीं कोई कमी तो नहीं है, कीबोर्ड खराब तो नहीं है, कोई की काम तो नहीं कर रहे। अगर देख लें सभी की काम कर रही है, ऐसा नहीं कि जो मैटर दिया सिर्फ उसको चेक कर लें चेक टाइम में, आप तो एक एक की को दबा के देख लें कि प्रॉपर वर्क कर रही है, प्रॉपर वर्क कर रही है, तभी आपको हाँ करना है। और उसके बाद में आपको टाइपिंग के लिए जो आपकी मेन डिक्टेशन होगी उसको आपको करना है। देखिए स्टूडेंट्स, बहुत अच्छे से आप सुनिएगा, बहुत ध्यान से सुनिएगा, अपना कॉन्सेंट्रेट 10 मिनट का अपने सिस्टम पर होना चाहिए। स्टेनो वालों का जो अपना 5 मिनट है उसके बाद ट्रांसलेट का है, उसमें आपका पूरा पूरा कॉन्सेंट्रेट होना चाहिए। इसके बाद में हेल्प करने की ज्यादा मत सोचें, क्योंकि अगर आपने बगल वाले की हेल्प करी और पता चला कि उसके ज्यादा नंबर आ गए और आपके कम आ गए, तो सीट्स पे एक सीट पे 3 गुना है, वो अंदर होगा और आप बाहर होगे, तो ज्यादा हेल्प की मत सोचिएगा, भाईचारा ज्यादा निभाना नहीं है। आप सिर्फ ये सोचिएगा कि उस एक सीट पे आपकी दावेदारी और आपको सिलेक्ट होना है। मैं बार-बार इस बात को इसलिए रिपीट कर रहा हूं क्योंकि आप दूसरे का भला करने के चक्कर में अपना बुरा मत कर बैठना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज हो जाती है। डिलीट करने का जो मैंने बताया वो आप याद रखिएगा, कभी-कभी ऐसी प्रॉब्लम आती है, भगवान ना करे आपके में अगर ऐसी प्रॉब्लम आए तो आप उसको सॉर्ट आउट कर सके। इसके बाद में ध्यान दीजिए, फालतू का बाहर भी जब आप एग्जाम सेंटर्स पे पहुंचते हैं तो मैंने देखा है बहुत से बच्चे डिस्कस करते हैं कि अरे अब ऐसा रहेगा, अब वैसा रहेगा, अब ये होगा, अब ये होगा, अब इन शब्दों में ऐसा होगा, जैसे इनकार में ये होगा, उसमें ये शब्द होगा, इसमें ये शब्द होगा। पता चला कि किसी बगल वाले जो ज्यादा होशियार नहीं है, जिसने ज्यादा प्रैक्टिस नहीं करी, आप उसके पास देखिए बतौलेबाजी वही करेगा जिसकी ज्यादा प्रैक्टिस नहीं है, जिसकी अच्छी प्रैक्टिस है वो शांत रहेगा। क्यों? क्योंकि वो अपनी अब हर एक चीज आपको नहीं बताएगा। लेकिन जिनकी कम प्रैक्टिस है, अद, अदगर गगरी छलकत जाए वाली बात जिनकी है, वो आपके लिए ऐसा ही करेंगे, आपसे डिस्कस ज्यादा करेंगे और पता चला कि आपके सही शब्दों को भी वो आपसे डिस्कस कर करके आपको बता बता के वो गलत करवा देंगे। तो कोशिश करिए उन चीजों से आप बच के रहें, अनावश्यक का डिस्कस नहीं करें।
क्योंकि होशियार बच्चा आपसे ज्यादा डिस्कस नहीं करेगा, उसको पता है क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करना है। तो भाई आप क्यों फॉलो करो, फिर फालतू की बहस करोगे किसी से भी। आपने जो करा वो बहुत अच्छा करा। आपने जब छह महीने या इतना एक साल पूरा मिल गया प्रैक्टिस में, जब आपने उन वर्ड्स को नहीं सुधार पाया तो वो अब जो भला जो इंसान जो आपके साथ बात कर रहा है वो कहां से आपका एक घंटे में या पा-, पांच मिनट में सुधारवा देगा। तो जो आपने अभी तक छह महीने या एक साल प्रैक्टिस करी है उसके आधार पर आप अच्छे से पेपर करिएगा। साथ में अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो इनविजिलेटर वहां पर होते हैं, टीचर्स होते हैं, उनको बताइएगा, वो आपकी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर देंगे, ठीक है ना। और अच्छे से पेपर दीजिए। मेन खेल है कॉन्सेंट्रेट का। अगर आपका एक शब्द भी अगर आपका छूट रहा है और गलती हो गई है तो उसको, और आपको लग रहा है कि आप कवर नहीं कर पाएंगे तो आगे बढ़ जाइए। देखिए एक बार छूटेगा तो एक गलती, लेकिन अगर पूरी लाइन छूट गई तो कितनी ही नंबर आपके कट सकते हैं। तो कभी-कभी अगर एक कोई वर्ड आप, आपको नहीं आ रहा कि उसको लिखें कैसे, तो उसके पीछे मत पड़ना, छोड़ देना, आधा नंबर कटेगा लेकिन आगे के तो कवर हो जाएंगे, तो कोशिश करिएगा। हाँ, फिर अगर आपको लगता है कि कैसे ही उसको आप कवर कर सकते हो तो उसको लास्ट में आप थोड़ा सा जब, जब जल्दी अगर टाइपिंग आपकी स्पीड अच्छी है तो जैसे ही डिक्टेशन बोलेगी उसके बाद तुरंत आपका आप टाइप कर पाएंगे। और टोटल मिनट्स हैं दस, अगर आपको उसमें से पांच सेकंड भी मिलते हैं तो उस वर्ड पर कॉन्सेंट्रेट बनाए रहिए, अगर आप सुधार सकें तो सुधार लीजिएगा। लेकिन अगर रेड मैटर होने की प्रॉब्लम आ रही है तो बिल्कुल मत सुधारिएगा। दोनों चीजें आप पर डिपेंड है। आपको पूरे इंस्ट्रक्शन दिए जाएंगे टीचर्स के द्वारा, हर एक एग्जाम में टीचर्स के द्वारा दिए जाते हैं। उनके इंस्ट्रक्शन को बहुत ध्यान से सुने, जब वो इंस्ट्रक्शंस दें उस समय पर आप किसी से भी डिस्कस ना करें। ये लास्ट वीडियो थी और हमारी गुड विशेस है कि आप सभी का जो चाहे हमारा कोर्स लिए हों या हमारा कोर्स नहीं लिए हों, आप सभी बच्चों के लिए गुड विशेस है कि आप सभी सिलेक्ट हों और बेरोजगार से बा हट के आपको एक रोजगार का टैग मिले और आप district court exam को क्रैक करके वहां के एम्प्लॉय कहलाएं। ऐसी हमारी गुड विशेस हैं। धन्यवाद स्टूडेंट्स, ये वीडियो इसीलिए बनाई थी ताकि आपको थोड़ा सा मोटिवेट कर सकें और आपको गुड विशेस दे सकें। स्टूडेंट्स, यदि हमारी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।